बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Arabia से लाइव हूं जी आपके साथ मैं, और आपको Saudi Arabia international flights के मुतल्लिक अपडेट कर दूंगा। यार मैं अभी न्यूज़ पढ़ रहा था तो आपको पता है जी, आपने अभी तक कुछ यूट्यूब चैनल के ऊपर और कुछ टिकटॉक के ऊपर सॉरी ये वीडियो देख ली होगी कि 20 August से क्या होने वाला है, यानी कि Iqama होल्डर 20 August से Flights ओपन होने वाली हैं, Iqama होल्डर अफराद आ सकेंगे। Iqama होल्डर मीनिंग यानी कि छुट्टी पर गए हुए अफराद। तो इस न्यूज के मुतल्लिक बहुत सी आपने अभी तक खबरें सुन ली होगी और आप भाइयों को पता भी चल चुका होगा जो सच है और जो झूठ है। लेकिन मैं आप भाइयों के साथ एक दो बातें शेयर करूंगा जिससे यकीनन आप भाइयों को फायदा होगा। तो भाई 20 August से ये जो बताया जा रहा है Flights के मुतल्लिक, और Saudi gazette का नाम लेकर ये खबर शाया की गई थी जो कि एक झूठ था बिल्कुल। मैं Saudi gazette का भाई ट्विटर अकाउंट सारा देखा है, वह कहीं, कहीं पर ऐसी न्यूज़ नहीं लिखी हुई है। तो इसमें भाई कितना सच है कितना झूठ है, या मुकम्मल तौर पर झूठ है, अगर इस न्यूज़ में कोई किसी किस्म का सच है तो वो क्या है, तमाम तर डिटेल आप भाई के साथ इसी वीडियो में शेयर कर देता हूं। सबसे पहले तो मैं आज ही की अगर बात करूं तो मैं भाई आकर एक सुपरमार्केट यानी कि एक बकाला में गया हुआ था, एक पाकिस्तानी था जी, मैं उसको देख रहा था कि वो आपको पता ही, आपको जो भी चीज़ चाहिए हम मार्केट से उठाते हैं, काउंटर के ऊपर लाकर रखते हैं, पैसे देते हैं और चले जाते हैं। लेकिन बंदे की जरूरत तो नहीं होती है, वो काउंटर के ऊपर खड़ा हुआ है बंदा। लेकिन आपको पता है सुपरमार्केट के अंदर एक दो बंदे उन लोगों ने आम बकालों में भी रखे होते हैं सामान की सेटिंग वगैरह के लिए, जो सामान आ रखा है और सफाई सुथराई के लिए, और बंदे कुछ ऐसे होते हैं उनके ऊपर नजर रखने के लिए भी, हालांकि सीसीटीवी कैमरे तो लगे होते हैं। तो वो बंदा भाई खुद से जा रहा है, आ रहा है, इधर जा रहा है, और उसको चौतालीस साल, जी मेरे भाई माशाल्लाह चौतालीस साल हो गए थे यहाँ पर Saudi Arabia में मार्केट वगैरह में काम करते हुए। तो मैंने उसको पूछा कि बंदे नहीं है आपके पास, आप अकेले काम कर, वो पाकिस्तानी थोड़ी गपशप हो गई, मुझको बोलता छुट्टी गए हुए थे आए नहीं। मैंने बोला अभी ये तो बात सही है, फ्लाइट बंद है, वो कैसे आएंगे, तो वाई के थ्रू भी कोई नहीं है। मैं ऐसे इंफॉर्मेशन ले रखा था, चलो कोई इंफॉर्मेशन इस भाई से अच्छी मिल जाए। चौतालीस साल हो गए हैं जी Saudi Arabia में, काफी एक्सपीरियंस है उनका। तो मुझको बोल रहे थे वाई के साथ भाई साढ़े तीन लाख से चार लाख के अराउंड में पैसे लग रहे हैं, तो फिर भी रिस्क है, तो कोई भी नहीं है इतनी सैलरी में जी। अगर वो बोल रहा था अगर किसी का अपना कारोबार है, महीने का आठ दस हजार पंद्रह हजार रियाल कमाता है तो फिर वो इतना रिस्क ले सकता है। अगर कुछ दो पंद्रह सौ दो हजार बाईस सौ के अराउंड में काम कर रहा है तो वो इतना रिस्क लेकर Saudi Arabia में कैसे आएगा। चलो ये एक बात थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है international flights के मुतल्लिक। बहुत सी दुनिया परेशान है, पाकिस्तान में जो गए वो यहां पर जो बैठे हुए हैं, खासकर कारोबार वाले, कंपनी वाले, आपको पता ही बंदे गए हुए हैं, कारोबार उस हिसाब से फिर चलते हैं, बंदों के हिसाब से जाहिर सी बात है कारोबार होते हैं। तो बात कर लेते हैं इस न्यूज के ऊपर। सबसे पहले तो मैं आपको भाई यहां पर यह क्लियर कर दूं कि यह झूठ है, सरासर झूठ है जी मेरे भाई। आप international flights के मुतल्लिक अगर सुनना चाहते थे क्या हुआ है तो भाई अभी से मेरी वीडियो स्किप करके आप जा सकते हैं, लेकिन इस न्यूज से मुतल्लिक क्या सच है वो आगे आपको वीडियो में मैं बताता हूं।
भाई 20 क्या, 18 क्या, 22 क्या, 25 क्या, कोई भी ऐसी डेट नहीं दी गई है। और आप भाइयों के साथ मैं अक्सर जो Flights की न्यूज़ शेयर करता रहता हूँ उसमें आपको बताता रहता हूँ कि भाई कोई भी बंदा अगर अभी तक आपको कोई भी किसी किस्म की डेट देकर बता रखा है तो वो झूठ बोल रहा है आपके साथ, और ये खबर भी झूठी ही निकली है। Iqama होल्डर हो, विजिट वीजा वाले हो, फैमिली वीजा, कोई भी बंदा Saudi Arabia में अभी तक Flights का ऐलान ही नहीं किया गया है। हाँ, ये तो हो गया झूठ वाला मामला। मैंने Saudi Gazette का पूरा पेज चेक किया है जी, कहीं मुझे ऐसी न्यूज नहीं मिली है, ये किसी ने ऐसे फेक न्यूज लगाई थी। अभी बात कर लेते हैं जो इस न्यूज से सच निकलता है वो क्या है। इस न्यूज से सच ये निकलता है भाई कि जब भी Saudi Arabia international flights अपनी बहाल करेगा, वजारत दाखिला के पेज के ऊपर बाकायदा उसी टाइम नशर कर दिया जाएगा, यानी कि उनकी तरफ से ही अनाउंसमेंट की जाएगी। और तमाम तर बंदे यानी कि यूट्यूबर चैनल वाले आप भाई जिनकी दूसरी वीडियो देखते हैं वो भी आपको आगाह करेंगे उससे, और मैं भी इंशाअल्लाह ताला आप भाइयों को उसी टाइम उस न्यूज से अपडेट जरूर करूंगा। और दूसरी बात जो मैं समझता हूं Saudi Flights को लेकर, एक बात जो मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुका हूं और अभी फिर से कर रहा हूं और अपनी तरफ से ये बात कर रहा हूं, मैं मैं आपको किसी भी किसी किस्म के जराए के थ्रू नहीं बता रहा, खुद से भाई बात कर रहा हूं, झूठ कोई नहीं बोल रहा मैं आपके साथ। मेरा खुद का ये मानना है कि Saudi Arabia अपनी international flights इंशाअल्लाह ताला August में ही मुझे पूरी उम्मीद है बहाल करेगा, और उन बंदों के लिए हो सकता है पहले बहाल करे जिनको वैक्सीन की दोनों डोज लग चुकी हैं और दोनों डोज यहां से जो लगवा कर जा चुके हैं, यानी कि Saudi Arabia से। पाकिस्तान में भाई बैठे हुए हैं, उनको दोनों डोज लग चुकी हैं, लेकिन पहले हो सकता है इन बंदों का ऐलान किया जाए जो यहां से भाई अपनी दोनों डोज कंप्लीट करके, आपको पता ही तवक्कलना और सेहती के ऊपर अपने स्टेटस अपडेट करके यहां से छुट्टी पर गए हुए हैं, वो आ सकते हैं। ऐसा हो सकता है, ये मेरा मानना है, ये कोई कंफर्म न्यूज नहीं है, मैं आप भाइयों को फिर बता रहा हूं। बाकी आप भाइयों की अपनी राय है, मुझे आप कमेंट में अपनी राय भी जरूर दीजिएगा। बाकी Saudi Arabia भाई भाई जब भी international flights ओपन करेगा किसी को वो नहीं पूछ बताएगा पहले एक दो दिन, वो अचानक से Flights ओपन करेगा और उसके मतलब जो शराइत वगैरह होंगी वो सामने रख देगा। वो आप भाइयों के साथ मैं फिर मुकम्मल डिटेल से न्यूज भी शेयर करूंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।